studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, भारत सरकार के द्वारा देश में पॉलिसी चलाई जाती है कि नो मैटर what, अगर आप गरीब हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन के हैं नीचे, तो यहाँ पर सस्ते दाम पर आपको गेहूं और चावल दिया जाएगा। सस्ता क्या मतलब, एक तरह से फ्री समझ लीजिए, एक रुपए किलो, दो रुपए किलो, इस तरह से आप सबको पता होगा। और स्पेशली हम यहाँ पर बात कर रहे हैं wheat की, गेहूं की। तो अगर मान लो सरकार यहाँ पर मुफ्त में अनाज बांट रही है तो ऑब्वियसली सरकार के पास भरपूर मात्रा में स्टॉक होना चाहिए। अगर वो स्टॉक नहीं होगा तो ये wheat का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर पाएगी। फिर इसके साथ साथ ये जो स्टॉक है वो इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है कि मान लो अगर मार्केट में गेहूं के दाम अचानक से बढ़ गए, स्काई रॉकेट हो गए, तो जाहिर सी बात है ना कि ये बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करता है हमारे देश की पॉपुलेशन को। तो प्राइसेस कूल डाउन करने के लिए भी सरकार स्टॉक में से काफ़ी सारा अनाज जो है वो रिलीज कर देती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, इमरजेंसी के समय ये काफ़ी ज़्यादा काम आता है। लेकिन क्या हुआ है कि स्टॉक जो है इस समय wheat का वो एकदम रिकॉर्ड लो पर पहुंच गया है। ये खबर आप देख सकते हैं, government's wheat stock fall to 16 year low. और नौबत ऐसी आ गई है कि शायद हमें इंपोर्ट भी करना पड़ सकता है। आपको पता ही है कि जब से ग्रीन रेवोल्यूशन आया है उसके बाद से भारत ने धीरे-धीरे कर कर सेल्फ, अ, सफिशिएंसी जो कहते हैं उसको अचीव कर लिया है और हमें बाहर से मंगाने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन शायद ये सिचुएशन आ गई है, तो वो सिचुएशन क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ यहाँ पर पॉलिसी चेंजेस की बात कही जा रही है, तो वो भी हम देखेंगे। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो नया बैच है जीएस फाउंडेशन का वो एट्थ ऑफ मे से स्टार्ट हो रहा है। ये एक ऐसा बैच है जिसके अंदर आपको पूरी तैयारी कराई जाती है, जैसे प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन मिलेगी। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम जो डिस्काउंट है किसी भी कोर्स, किसी भी बैच में studyiq के, वो आप ले पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड में बताना चाहता हूं। 2022 का वो साल, एक्चुअली कोविड के जस्ट बाद अगर आप देखोगे तो 2022 में, बाईस में भारत को पूरे दुनिया की तरफ से देखा जा रहा था और भारत एक तरह से होप बन गया था। क्यों? क्योंकि पूरे दुनिया में जो अनाज है उसकी किल्लत देखने को मिल रही थी, शॉर्टेजेस देखने को मिल रहा था और ऐसा लग रहा था कि भारत के पास बहुत ज़्यादा जो सरप्लस बचा है वो हम दुनिया का पेट भर सकते हैं उससे। लेकिन 2024 में ऐसा समय आ गया है कि हमारा पेट तो छोड़िए, यहाँ पर नौबत ऐसी आ गई है कि शायद हमें इंपोर्ट भी करना पड़ सकता है। तो ये काफ़ी चौंकाने वाली चीज़ हैं जो हम डिस्कस करेंगे और इसी को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंसर्न्स बाकी जगहों पर दिखाया गया है। एक्चुअली अगर आप देखोगे यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि भारत के द्वारा जो Agriculture एक्सपोर्ट किया जाता है वो 2021-22 में, जो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 है, ये रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था, क्योंकि 2021-22 में हमने रिकॉर्ड प्रोडक्शन किया था wheat का, राइस का, शुगर का, कई सारी चीज़ों में, और इसकी वजह से हमारा जो एक्सपोर्ट है वो करीब 50 बिलियन डॉलर को पहली बार क्रॉस किया था। लेकिन अब यहां पर जो आइडिया है वो ये देखा जा रहा है कि शायद भारत जो wheat है उसका इंपोर्ट करे ताकि हमारे सरकार के पास जो स्टॉक होता है wheat का, गेहूं का, उसको हम रिफिल कर सकें। और कहीं ना कहीं ये दिखाता है, क्योंकि अचानक से आप सोचिए दो साल पहले हमारे पास भरपूर मात्रा में था, हम खूब सारा एक्सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन जस्ट दो साल के बाद सिचुएशन ऐसी आ गई है कि हमें शायद इंपोर्ट करना पड़े। तो ये एक तरह से दिखाता है भारत की जो Agriculture पॉलिसी है उसमें कहीं ना कहीं चैलेंजेस हैं, प्रॉब्लम्स हैं और उसमें हमें सुधार करने की आवश्यकता है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि जब मैं रिकॉर्ड लो बोलता हूं wheat स्टॉक की, तो इसका मतलब क्या हुआ? देखो, जो गेहूं का स्टॉक है ना गवर्नमेंट के वेयर हाउसेस में, जो गोदाम होते हैं वहां पर गेहूं की बोरियां रखी रहती हैं, तो ये अप्रैल के स्टार्टिंग में, ये जो अभी पिछला महीना गया ना अप्रैल का, तो उसको स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे 16 ईयर लो पर है। कैसे? यहां पर अगर आप देखिए 2024 के स्टार्टिंग में अप्रैल के जो हमारा wheat का स्टॉक था वो था 7.5 मिलियन टन। मतलब अगर आप इसको पिछले साल से कंपेयर करोगे 2023 में ये हमारा था 8.35 मिलियन टन, ठीक है। तो ये इससे घटकर इस साल कितना है, 7.5 मिलियन टन। मैं ये सिर्फ अप्रैल में जो स्टार्टिंग में आंकड़ा होता है उसकी बात मैं कर रहा हूं। इनफैक्ट अगर आप पिछले 10 साल का आंकड़ा देखेंगे, पिछले एक दशक का आंकड़ा देखेंगे, तो एवरेज में हमारा जो स्टॉक रहता था सरकार के पास अप्रैल के स्टार्टिंग में गेहूं का, वो होता था 16.7 मिलियन टन। आप समझ रहे हो कि अभी जितना हमारा स्टॉक बचा है इस समय 7.5 मिलियन टन का, इससे डबल से भी ज्यादा होता था एवरेज में पिछले 10 साल में। लेकिन यहां पर अब क्या हुआ है कि इसमें कमी देखने को मिली है। इसका बेसिक कारण यह है, मैं आपको बताता हूं। पिछले दो साल में क्या हुआ कि सरकार ने भरपूर मात्रा में एक्सपोर्ट भी किया था। इनफैक्ट एक्सपोर्ट से भी ज्यादा अगर आप देखोगे तो हमारे डोमेस्टिक सप्लाईज में बढ़ोतरी की थी, क्योंकि गेहूं के दाम बढ़ते जा रहे थे। इसकी वजह से सरकार ने क्या किया, अपने स्टॉक में से जो बहुत सारा गेहूं है उसको मार्केट में रिलीज करने लग गए, ताकि मार्केट में गेहूं की सप्लाई बढ़ जाए। और आपको पता ही है इकोनॉमिक्स में सिंपल सी चीज है, अगर किसी भी चीज की सप्लाई बढ़ती है तो उसका दाम गिर जाता है। तो यहां पर सरकार ने कोशिश किया कि गेहूं का दाम नीचे रहे, कम रहे, इसी की वजह से सप्लाई को तुरंत बढ़ा दिया। लेकिन जाहिर सी बात है ना, जब सरकार अपने स्टॉक में से बहुत सारा सप्लाई निकालेगी तो स्टॉक तो कम होगा ही, इसीलिए यहां पर जो स्टॉक है वो 7.5 मिलियन टन्स तक पहुंच गया है। और अगर आप में से कई लोग सोच रहे हैं कि जो हमारा स्ट्रैटेजिक रिजर्व का रूल्स है वो क्या कहता है, क्योंकि सरकार ने कुछ रूल्स बना रखे हैं कि हमारे पास कम से कम इतना रिजर्व तो होना ही चाहिए। तो बताया यह गया है कि अप्रैल फर्स्ट को हमारे देश की सरकार के पास जो गेहूं का स्टॉक है वो 9.46 मिलियन टन से ज्यादा होना चाहिए। और अभी कितना है मैंने आपको बताया, अभी है 7.5 मिलियन टन, मतलब एकदम बॉर्डर लाइन पर आप कह सकते हो। तो कहीं ना कहीं ये सिचुएशन कंफर्टेबल नहीं, हम एकदम बॉर्डर लाइन पर हैं, मतलब सिचुएशन गंभीर है। और क्योंकि जैसा मैंने बताया कि मान लो इस साल आगे आने वाले समय में अगर इमरजेंसी की सिचुएशन आ जाती है, मान लो भगवान ना करे लेकिन अगर सूखा पड़ जाए कहीं, ठीक है, या फिर अचानक से कोई नेचुरल डिजास्टर आ जाए, कैलेमिटीज आ जाए, कुछ भी हो सकता है, आपको पता है ये नेचुरल चीजें होती हैं, तो उस समय सरकार क्या करेगी? इसीलिए सरकार के पास ये स्टॉक रहना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार गैप कितना है। हम बात कर रहे हैं ना कि सरकार के पास शायद उतना स्टॉक नहीं है, तो हो सकता है सरकार इंपोर्ट कराए, लेकिन उसमें गैप कितना है वो मैं थोड़ा सा आपको बताता हूं। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या आ रही है कि 2024 में जो एक्सपेक्टेशन है गेहूं के प्रोडक्शन का वो है 105 मिलियन टन्स, जो कि अगर आप देखोगे जो सरकार का एस्टिमेट है वो है 112 मिलियन टन, तो उससे कम है, 6% कम है। एक्सपेक्टेशन ये है कि इतना होना चाहिए प्रोडक्शन, लेकिन होगा कितना, जो ज्यादातर एक्सपर्ट्स का मानना है वो होगा 105 मिलियन टन। तो यहां पर गैप आपको देखने को मिल रहा है। तो ये अगर गैप नहीं होता तो प्रॉब्लम नहीं होती। फिर साथ ही साथ क्या है कि अगला जो सीजन में सरकार एक्सपेक्ट कर रही है परचेस करने का, क्योंकि सरकार के पास अभी कितना है 7.5 मिलियन टन, लेकिन अब जब गेहूं रिलीज होगा मार्केट में, जो अभी हार्वेस्टिंग सीजन पूरा हो जाता है आपको पता है, इसके बाद गेहूं मार्केट में बेचा जाएगा, तो उस समय सरकार करीब 30 से 32 मिलियन टन, अ, अ, मार्केट से खरीदेगी, फार्मर से खरीदेगी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो आपको पता है ना उस पर खरीदा जाता है। और इनफैक्ट आपको बताऊं तो 2021-22 में तो सरकार ने रिकॉर्ड गेहूं खरीदा था करीब 43.33 मिलियन टन। फिर आप देख सकते हैं 2023-24 में यहां पर खरीदा था 26.2 मिलियन टन। फिर इसके अलावा 2022-23 में करीब 18.8 मिलियन टन खरीदा था। तो लगातार यहां पर सरकार खरीदती आ रही है और इस बार टारगेट है सरकार का कि 30 से 32 मिलियन टन यहां पर खरीदा जाए। लेकिन अगर सरकार इतना खरीदती है तो जाहिर सी बात है अगर प्रोडक्शन हमारे देश में कम होता है, 105 मिलियन टन ही होता है, तो ये कहीं ना कहीं कमी को दर्शाएगा और इसलिए सरकार को इंपोर्ट करना पड़ सकता है। इनफैक्ट अगर मैं ये बयान दे रहा हूं ना कि सरकार इंपोर्ट कर सकती है, मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि अगर आप United States Department of Agriculture का रिपोर्ट अभी रिलीज हुआ था कुछ समय पहले, उसमें भी बताया गया कि भारत सरकार को हो सकता है कि करीब 2 मिलियन टन्स गेहूं की और जरूरत पड़ जाए इस बार। तो हो सकता है कि सरकार 2 मिलियन टन्स को इंपोर्ट करेगी, जो कि पिछले कुछ समय से अगर आप देखोगे तो ये कभी नहीं देखा गया। हम यूजुअली एक्सपोर्ट करते हैं गेहूं को, ठीक है, इंपोर्ट नहीं करते हैं। और इस साल मैं आपको बता दूं, इनफैक्ट यूजुअली क्या होता है कि सरकार जो प्रोक्योरमेंट करती है ना पंजाब वगैरह में स्पेशली आपको पता है, तो ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल से स्टार्ट करती है प्रोक्योरमेंट करना। लेकिन आपको पता है इस साल कब से, फर्स्ट ऑफ मार्च से ही सरकार ने प्रोक्योर करना स्टार्ट कर दिया था किसानों से। अब ये सारी प्रॉब्लम्स क्यों हो रही हैं? यहाँ पर प्रॉब्लम बेसिकली जो एक्सपर्ट्स हैं कई सारे, जैसे कि यहाँ पर जो Agriculture पॉलिसी एक्सपर्ट हैं देवेंद्र शर्मा, उनका कहना है कि सरकार का पॉलिसी यू टर्न हो रहा है।
जस्ट दो साल पहले सरकार ने जो रिटेलर्स हैं, जो बल्क बायर्स हैं, प्रोसेसर्स हैं, उनको कहा कि आप डायरेक्टली फार्मर से जितना चाहे अनाज को खरीदिए। लेकिन आज जो है इस बार सरकार इन्हीं लोगों को कह रही है, रिटेलर्स को, प्रोसेसर्स को, बायर्स को ये कह रही है जो बल्क में बाई करते हैं उनको कह रही है कि आप फार्मर से डायरेक्टली अभी मत खरीदिए क्योंकि हमें ज़रूरत है, हम पहले यहाँ पर खरीदेंगे तब आगे चलकर देखते हैं क्या सिचुएशन होती है। तो इससे क्या होता है कि ये जो पॉलिसीज़ हैं कि अचानक से सरकार कहती है कि हम खुद खरीदेंगे, फिर सरकार कहती है कि नहीं आपको जितना मन चाहे खरीदो, तो ये बहुत प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। उन्होंने एग्जाम्पल भी दिया, एक्सपर्ट्स ने एग्जाम्पल दिया, जैसे कांग्रेस लेड यूपीए के द्वारा 2005-6 में यही किया गया था। उस समय तो सरकार ने पहले कह दिया कि आप डायरेक्टली खरीद लो फार्मर से, फिर शॉर्टेजेस देखने को मिला और इसकी वजह से अल्टीमेटली प्रॉब्लम क्या हुई कि 7 मिलियन टन्स ऑफ wheat सरकार को अगले साल 2005-6 में इंपोर्ट कराना पड़ा था। ये सिचुएशन आ गई थी। तो सर ये सिचुएशन जो आई थी सरकार को इस बार उससे सीखना चाहिए था कि ऐसा सिचुएशन ना हो, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं हो पाया। तो क्वेश्चन फाइनली यहां पर यह है कि करना क्या चाहिए। एक्सपर्ट्स का कहना है कि देखिए यहां पर पॉलिसी क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि सबसे पहले ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और क्लैरिटी होनी चाहिए कि सरकार क्या पॉलिसीज अपनाएगी। जैसे मान लो अगर मैं कहता हूं कि सरकार अगर फ्रीडम देती है कि जो कंपनीज हैं वो डायरेक्टली फार्मर से खरीद सकते हैं, तो उस केस में तभी तो जो कंपनीज हैं वो बड़े-बड़े वेयर हाउसेज बनाएंगे, काफ़ी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होगा। लेकिन अगर ये अनसर्टेनिटी रहेगी तो ये, ये लोग खरीदेंगे नहीं फार्मर से। तो इसी की वजह से ये सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं। हमारे देश में जो Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर है, लॉजिस्टिक है, उसमें बहुत ज़्यादा गैप है, तो उसमें फर्दर इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। फिर साथ ही साथ जो स्टेक होल्डर हैं उनके साथ कंसल्ट करना चाहिए सरकार को, चाहे वो फार्मर्स हों, ट्रेडर्स हों, मिलर्स हों, कंज्यूमर्स हों, सभी के साथ मिलकर सरकार को पॉलिसीज बनाने की कोशिश करनी चाहिए। तो ओवरऑल यहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनका यही मानना है कि चाहे सरकार का जो रोल है वो wheat प्रोक्योरमेंट पे मस्ट हो जाता है, क्योंकि एक तो ऑब्वियस सी बात है कि Food Security हमारे देश के लिए एक अहम मुद्दा है, क्योंकि हमारे देश में बड़ी आबादी है जो बहुत सारी चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर पाती और वो सरकार पर ही डिपेंडेंट रहती है। तो सरकार को इंटरवेंशन जरूरी है वेलफेयर स्कीम्स वगैरह चलाने के लिए, लेकिन सरकार को कहीं ना कहीं फ्लेक्सिबल होना चाहिए यहाँ पर और इस तरह की पॉलिसी क्रिएट करनी चाहिए ताकि वो एक तरह से आ, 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 जो कोई भी हो स्टेक होल्डर वो पहले से प्रिडिक्ट कर सके, अचानक से कुछ सिचुएशन ना आ जाए जिसकी वजह से, जैसे अभी हम देख पा रहे हैं यहाँ पर दो साल पहले सरकार ने ऐसी पॉलिसी बनाई जिससे हर कोई खरीदने को रेडी था, क्योंकि काफ़ी प्रोडक्शन हो रहा था, सरकार ने भी सोचा सब कुछ सही चलेगा, लेकिन अभी सिचुएशन एकदम उल्टा हो गया है। तो देखो अब यहाँ पर अब देखना होगा कि एग्जैक्टली आगे होगा क्या, क्योंकि यहाँ पर कई सारे एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि सरकार को इंपोर्ट कराना ही पड़ेगा गेहूं को, लेकिन दूसरी तरफ अभी मैं देख रहा था इसी साल जो ministry of commerce and industry है, मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल साहब, उन्होंने जनवरी में कहा था कि सरकार को इंपोर्ट कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस साल हो सकता है एल नीनो वगैरह का सिचुएशन हो तो रिकॉर्ड प्रोडक्शन हो जाए, तो वो एक अलग सिचुएशन होगी। वो देखते हैं आखिरकार एग्जैक्टली होगा क्या। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि सिचुएशन थोड़ी सी गंभीर है। अब देखते हैं आगे इसको लेकर क्या होता है और आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि नदर्न India में इन चारों में से कौन सा रबी क्रॉप के अंदर आता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले पाएंगे इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।